नमस्कार स्टूडेंट, आज की वीडियो में जो मैं लेकर के आया हूँ वो यूएमटी के जितने भी सारे पार्ट हैं वो हम आपको एक एक करके सारे पार्ट बताने वाले हैं। कि पहला, जैसे मैंने वीडियो में आपको बताया कि हमारे पास जो डोंगल आता है उस डोंगल को चलाया कैसे जाता है, इस डोंगल को एक्टिवेट कैसे किया जाता है, कल को हम कोई नया डोंगल परचेस करते हैं तो नया डोंगल परचेस करने के बाद इसको किस तरीके से ऑन करेंगे या किस तरीके से चालू करेंगे, इन सब चीज़ों के बारे में मैंने आपको वीडियो के बारे में मैंने आपको समझाया था। लेकिन दोस्तों आज मैं आपको जो बताने वाला हूँ वो यूएमटी प्रो के अंदर जितने भी सारे फीचर्स आते हैं वो सारे फीचर को हम लोग स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे। स्टेप बाय स्टेप किस तरीके से डोंगल को यूज करेंगे और कैसे इसके माध्यम से मोबाइल फ़ोन में हम लोग अनलॉकिंग करेंगे, क्या ऐसा काम करेंगे जिसके माध्यम से हम मोबाइल फ़ोन में लॉक खोल सकते हैं, लॉक तोड़ सकते हैं, लॉक को ब्रेक कर सकते हैं। जितने भी सारे काम होते हैं सारे काम को हम लोग कैसे कर सकते हैं आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं। सबसे पहली बात क्या है, इस डोंगल को हमने क्या किया, लिया ना लेना है, अपने सिस्टम पर लगा देना है। ये डोंगल समथिंग उनतालीस सौ चार हज़ार रुपये के अप्रॉक्स में डोंगल आता है, जिसको आप लोग मंगा सकते हैं, ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। अगर आप हमसे ऑर्डर चाहते हैं तो आप हमसे मंगा सकते हैं। और अगर आप मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग की कंप्लीट ट्रेनिंग लेना चाहते हैं, हार्डवेयर है, सॉफ्टवेयर है, बेसिक लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक की अगर कंप्लीट ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो आप नीचे दिए हुए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। मेरा नाम राघवेंद्र और मैं etechinstitute कानपुर से बात कर रहा हूँ, जहाँ पर आपको मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप है, इस तरीके से इलेक्ट्रॉनिक्स की कंप्लीट ट्रेनिंग आपको दी जाती है। चलिए दोस्तों हम वीडियो में बढ़ते हैं। सबसे पहली बात कि आज का टॉपिक क्या है हमारा, जो हम लोग आज हम लोग जो सीखने वाले हैं, आज हम लोग जो सीखेंगे वो क्यूसी फायर, क्यूसी फायर, क्यूसी फायर का कैसे यूज किया जाता है, क्यूसी फायर के माध्यम से किस तरीके से मोबाइल फ़ोन में अनलॉकिंग करी जाती है। और क्यूसी फायर का मतलब होता है आप इसमें जितने भी क्वालकॉम सीपीयू के जो भी सारे मोबाइल फ़ोन आते हैं, सारे क्वालकॉम सीपीयू के मोबाइल फ़ोन को आप रिपेयर करेंगे। क्या करेंगे? क्वालकॉम सीपीयू को मोबाइल फ़ोन को रिपेयर करेंगे। आप उसमें चाहे अनलॉकिंग करना हो, पैटर्न लॉक तोड़ना हो, पैटर्न को रीड करना हो, पासवर्ड को ब्रेक करना हो, पासवर्ड रीड करना हो, या मोबाइल फ़ोन में नया सॉफ्टवेयर डालना हो, एक मोबाइल फ़ोन को सॉफ्टवेयर को लोड करके किसी दूसरे मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर डालना हो, ऐसा कुछ भी काम करना हो तो आप इस क्यूसी फायर के माध्यम से कर सकते हैं। चलिए दोस्तों हम लोग इसको यूज करने का तरीका सीखते हैं कि किस तरीके से इसको यूज किया जाएगा। सबसे पहले क्या करना है, आपको डोंगल लेना है। डोंगल को लेने के बाद डोंगल को अपने सिस्टम में क्या कर देना है, कनेक्ट करना है। आप इस डोंगल को आप अपने सिस्टम में ऐसे कनेक्ट कर देंगे, ये डोंगल आपका सिस्टम में क्या हो जाएगा, कनेक्ट हो जाएगा। जब आपका डोंगल सिस्टम में कनेक्ट हो जाएगा तो सिस्टम में कनेक्ट होने के बाद आप उसको आसानी से अनलॉक कर सकते हैं, फ्लैश कर सकते हैं, या मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर डाल सकते हैं। जो भी सारे फीचर हैं सारे फीचर का आप यूज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों मैं आप बात करता हूँ। सबसे पहली बात कि डोंगल को चलाने के लिए आपको यूएमटी सपोर्ट में जाना पड़ेगा।
यूएमटी सपोर्ट जो है ये हमारे स्क्रीन पर ऐसा खुल जाएगा। देखिए खुलने के बाद आपको इंस्टॉलर में जाना है। जैसे आप इंस्टॉलर में जाएंगे तो इंस्टॉलर में जाने के बाद सबसे पहले क्या करेंगे, आप इसमें क्यूसी फायर में जाएंगे। देखिए यहाँ पर कहीं पे लिखा है, ये लिखा ना क्यूसी फायर 8.4, आप इसे ओके करेंगे, ओके करेंगे, स्टार्ट कर देंगे, ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पर डाउनलोड होते समय आपके सिस्टम में इंटरनेट की स्पीड अच्छी होनी चाहिए, इंटरनेट फास्ट होना चाहिए। अगर इंटरनेट स्लो होगा तो आपका डाउनलोडिंग की स्पीड स्लो होगी, तो इंटरनेट क्या हो जाना चाहिए, फास्ट होना चाहिए। तो हम लोग क्या करेंगे, सिस्टम में अपने डोंगल को क्या करेंगे, कनेक्ट करेंगे। कनेक्ट करने के बाद आप इसमें सॉफ्टवेयर को लोड करेंगे। अब सॉफ्टवेयर को कैसे लोड करेंगे हम आपको थोड़ा सा आगे और डिटेल में बताते हैं, क्योंकि पहले आप लोड हो जाने दीजिए, इसका थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा क्योंकि ये इंटरनेट की स्पीड के ऊपर डिपेंड करता है। ये हमारा डाउनलोड हो गया। डाउनलोड होने के बाद आपको लोकेशन में जाना है। जैसे आप लोकेशन में चले जाएंगे तो यहाँ पर कहीं पर देखेंगे क्यूसी फायर 8.4 का ऑप्शन आ रहा होगा। ये देखिए ऑप्शन आ रहा है। आप इसको क्या करेंगे, इंस्टॉल करेंगे। जैसे आप इसमें क्लिक करेंगे तो एक सेटअप खुलेगा, इंस्टॉलेशन के लिए चालू हो जाएगा। ये देखिए ये हमारा चालू हो गया। यहाँ पर लिखा था एक legal information agreement UMT team and its user. देखिए ये सॉफ्टवेयर में आप इसकी पूरी सारी इन्फॉर्मेशन पढ़ सकते हैं, क्या क्या दिया हुआ है। I accept, I accept agreement पे क्लिक करेंगे, उसके बाद क्या करेंगे, नेक्स्ट करेंगे। जैसे नेक्स्ट करेंगे तो इसमें सारा सबको डिटेल लिख के आता है कि क्यूसी फायर 8.4 वर्जन है, द अल्टीमेट क्वालिकॉम टूल, ये क्वालिकॉम टूल है, ये क्या क्या काम कर सकता है। ये देखिए क्या क्या काम कर सकता है, रीड कर सकता है, राइट कर सकता है, फर्मवेयर को बैकअप ले सकता है, क्यूसीएन ले सकता है, आईएमआई नंबर को भी रिपेयर कर सकता है, reset FRP, Google account के लॉक को तोड़ सकता है, format user data, read pattern कर सकता है, 6.0 से नीचे के पैटर्न को रीड कर सकता है, reset lock, pin, password, pattern, data loss, without data loss, encrypted device the only. अगर आपके मोबाइल फ़ोन है, आपके मोबाइल फ़ोन एनक्रिप्टेड मोड में है तो आप उसका पैटर्न को रीड कर सकते हैं, इनेबल डायग्नोस्टिक मोड कर सकते हैं, ओ एम अनलॉक कर सकते हैं, रिबूट ई डी एल मोड कर सकते हैं, एम आई अकाउंट को रीसेट कर सकते हैं, फैक्ट्री रीसेट कर सकते हैं। इस तरीके से बहुत सारे फीचर दिए हुए हैं जो आप, जो आप इनको यूज कर सकते हैं। यूज करने के बाद नेक्स्ट करेंगे, क्रिएट शॉर्टकट में जाएंगे, इंस्टॉल करेंगे। <coughs> ये आपका इंस्टॉलेशन क्या हो जाएगा, चालू हो जाएगा। जैसे आप इंस्टॉलेशन चालू हो जाएगा तो क्यूसी फायर इंस्टॉल होकर के आपके डेस्कटॉप के स्क्रीन पे आ जाएगा। डेस्कटॉप के स्क्रीन आने के बाद फिर हम लोग क्या करेंगे, उसको यूज करेंगे, या उसके जो भी सारे फीचर्स आते हैं, जो भी सारी चीज़ें आती हैं, वो सारे फंक्शन को, फीचर को, सब चीज़ों को हम लोग समझेंगे कि इसके माध्यम से कैसे हम लोग रिपेयर करेंगे।
ओके, क्लोज कर देंगे, फिनिश। ये हमारा इंस्टॉल हो गया। जैसे हमारा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो जाएगा तो सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होने के बाद फिर हम देखेंगे हमारे डेस्कटॉप में ऐसा क्यूसी फायर जैसा लोगो बन के आ जाएगा। ये क्यूसी फायर लोगो को हम लोग क्या करेंगे, ओपन करेंगे। जब आप इस लोगो को ओपन करेंगे तो लोगो ओपन करने के बाद आपके डेस्कटॉप में क्यूसी फायर का लोगो खुल के आ जाएगा। ये देखिए, <coughs> इस क्यूसी फायर लोगो के माध्यम से आप जो भी मोबाइल फ़ोन आते हैं सारे मोबाइल फ़ोन की आप फ्लैशिंग कर सकते हैं, अनलॉकिंग कर सकते हैं, जो भी सारे काम कर सकते हैं। सबसे पहली बात, पहला ऑप्शन आता है फ्लैशर का। ये फ्लैशर वाला जो ऑप्शन आता है इस ऑप्शन पे जाएंगे तो यहाँ पर आप मोबाइल फ़ोन के अंदर रॉ जीरो, पैच जीरो दोनों फाइलों को हम लोग लोड कर देते हैं। लोड करने के बाद बस मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर डल जाएगा। सॉफ्टवेयर डलने के बाद हमारे फ़ोन में फ्लैशिंग हो जाएगी। चलिए दोस्तों, मैं फाइल को लोड करके दिखाता हूँ कैसे फाइल को लोड करेंगे। यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद वो पूछेगा फाइल हमारी कहाँ रखी है। तो जैसे ये रॉ जीरो हमारे पास ऑलरेडी पहले से कोई फाइल ओपन कर रखा है किसी ने, अगर नहीं है तो हम लोग माई कंप्यूटर में जाएंगे, डी के अंदर जाएंगे, ई टेक मोबाइल सॉफ्टवेयर में जाएंगे, यहाँ पर फ्लैश फाइल में जाएंगे। फ्लैश फाइल के अंदर देखिए जैसे मेरे पास मोबाइल फ़ोन की redmi 7a की फाइल रखी है, इसे ओपन करेंगे, इसके अंदर फाइल को लोड कर देंगे। उसके बाद पैच जीरो में जाएंगे, पैच जीरो को लोड करेंगे। ये हमारी फाइल क्या हो गई, लोड हो गई। फाइल लोड होने के बाद हम लोग फ्लैशिंग पे क्लिक कर देंगे। जैसे फ्लैशिंग पे क्लिक कर देंगे तो हमारा मोबाइल फ़ोन फ्लैश हो जाएगा, हमारा फ़ोन ठीक हो जाएगा। ऐसा फ्लैश करने से यदि हमारा मोबाइल फ़ोन डेड हो जाता है, रीस्टार्ट होता है, हैंग होता है, स्लो वर्किंग करता है, कभी चलता है कभी नहीं चलता, या कोई मोबाइल फ़ोन में फीचर गायब हो जाते हैं, या कोई भी मोबाइल फ़ोन में एप्लीकेशन गायब हो जाती है, ऐसा अगर करने से हमारे मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर नया डालने से हमारी सारी प्रॉब्लम हल हो जाती है, सारी प्रॉब्लम ठीक हो जाती है। जो हम फ्री वाले फ्लैश टूल से करते थे उससे कई गुना ज़्यादा बेहतर है और ये थोड़ा सा पेड है, रिचार्जेबल है, इसलिए क्या होता है इसकी वर्किंग भी अच्छी रहती है। अब हम लोग बात करेंगे ये फ्लैश टूल के बारे में हमने समझा है, हम लोग बात करेंगे रीड एंड टूल के बारे में। रीड एंड टूल जो ऑप्शन आता है इसके माध्यम से आप जो भी मोबाइल फ़ोन आते हैं सारे मोबाइल फ़ोन में आप अनलॉकिंग कर सकते हैं, उसके एफ आर पी हटा सकते हैं, पासवर्ड हटा सकते हैं, पासवर्ड को रीड कर सकते हैं, पैटर्न को रीसेट करते हैं, जो भी सारे काम है सारे काम कर सकते हैं। सबसे पहली बात, आपके पास कोई भी मोबाइल फ़ोन आता है, यदि आपके पास एम आई कंपनी का मोबाइल फ़ोन आता है, रेडमी कंपनी का मोबाइल फ़ोन आता है, शाओमी कंपनी का मोबाइल फ़ोन आता है, तो आपको कभी भी मॉडल लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको यहाँ पर ब्रांड में जाएंगे, ब्रांड में जाने के बाद जेनेरिक क्वालिकॉम है, इसको आप जेनेरिक क्वालिकॉम ही रहने दीजिए। एनी मॉडल है, इसको एनी मॉडल ही रहने दीजिए। यहाँ पर जेनेरिक क्वालिकॉम है, जेनेरिक क्वालिकॉम रहने दीजिए। जैसे आप इसको रहने देंगे उसके बाद आपके पास कोई भी फ़ोन आता है तो पहले सबसे पहली बात उस मोबाइल फ़ोन को कंप्यूटर से कनेक्ट कराइए।
कंप्यूटर से कैसे कनेक्ट कराएंगे, उसको डिवाइस मैनेजर में कनेक्ट कराएंगे। जब उसको डिवाइस मैनेजर में कनेक्ट करा लेंगे तो उसके बाद फिर यहाँ पर डिसेबल लॉक ऑप्शन आता है, यहाँ पर फॉर्मेट एफ एस पर टिक करेंगे। जैसे फॉर्मेट एफ एस सेलेक्ट कर देंगे, उसके बाद एग्जीक्यूट ऑप्शन आता है, इस पर ओके कर देंगे। जैसे आप ओके कर देंगे तो बोलेगा do you want safe mode format, क्या आप मोबाइल फ़ोन को सेफ मोड में फॉर्मेट करना चाहते हैं? तो जैसे आप यस कर देंगे तो यस करने के बाद बोलेगा फ़ोन को कनेक्ट कराओ। या अगर आपका मोबाइल फ़ोन पहले से कनेक्ट होता है तो यहाँ पर लिख जाएगा com three A D L point phone connected, और आपका मोबाइल फ़ोन में फॉर्मेटिंग क्या हो जाएगी, चालू हो जाएगी। यदि आप किसी मोबाइल फ़ोन का एफ आर पी हटाना चाहते हैं तो आप रीसेट एफ आर पी पर टिक करेंगे। बोलेगा कि आप मोबाइल फ़ोन का एफ आर पी तोड़ना चाहते हैं, ओके कर देंगे तो लॉक टूट जाएगा। रीड पैटर्न कर देंगे तो रीड पैटर्न करने का मतलब है अगर आप किसी भी मोबाइल फ़ोन का पैटर्न को रीड करना चाहते हैं तो पैटर्न रीड हो जाएगा। अगर आप रीड फर्मवेयर पर क्लिक कर देंगे तो कोई भी मोबाइल फ़ोन आता है तो उसका पूरा ओ एस कॉपी कर सकते हैं। जैसे एक बात मैं कहना चाहता हूँ, आपके पास ये मोबाइल फ़ोन आया, इस मोबाइल फ़ोन में आप सॉफ्टवेयर डालना चाहते हैं तो सॉफ्टवेयर डालने का मतलब होता है अगर इसकी फ़ाइल हमको गूगल से डाउनलोड करनी पड़ती है, जब फाइल को आप गूगल से डाउनलोड करनी पड़ेगी तो अगर हमारे पास कोई दूसरा ऐसा मोबाइल फ़ोन बनने आया है जिसमें स्पीकर का प्रॉब्लम है, काम्बो डला हुआ है, टच डला हुआ है, लेकिन मोबाइल फ़ोन पूरा चल रहा है, तो हम लोग क्या करते हैं, उस मोबाइल फ़ोन को कंप्यूटर से कनेक्ट करते हैं। कंप्यूटर से कनेक्ट करने के बाद उसके सॉफ्टवेयर को क्या कर लेंगे, कॉपी कर लेंगे। उसके सॉफ्टवेयर को कॉपी करने के बाद उसको अपने सिस्टम में रख लेंगे और रखने के बाद जब कोई दूसरा मोबाइल फ़ोन आएगा तो उस मोबाइल फ़ोन के अंदर फाइल को फ्लैश कर सकते हैं, जिससे हमारा मोबाइल फ़ोन ठीक हो जाएगा। तो इसे बोलते हैं रीड फर्मवेयर, जो हम लोग यहाँ से करते हैं। उसके बाद यदि कोई वीवो कंपनी का मोबाइल फ़ोन आता है तो वीवो एफ एस से जाके कर देते हैं। अगर इसके अलावा और भी कंपनी का कोई भी मोबाइल फ़ोन आता है तो फिर आपको भाई यहाँ से ब्रांड सेलेक्ट करना पड़ता है। जैसे यहाँ पर ब्रांड में जाएंगे, यहाँ पर बहुत सारी कंपनियों का नाम लिख करके आ जाते हैं। आप जिस कंपनी के मोबाइल फ़ोन को लॉक खोलना चाहते हैं या जिस मोबाइल फ़ोन को करना चाहते हैं, जैसे मान लिया ओप्पो है तो ओप्पो को सीरीज में चले जाएंगे। यहाँ का ओप्पो दिख रहा है, ये दिख रहा है, ओप्पो ले लिया। ओप्पो के बाद कौन सा मॉडल आता है, जो भी मॉडल आता है आप उस मॉडल को ओप्पो रेनो फोर प्रो को ले लिया। उसके बाद इसको फॉर्मेट एफ एस पे लेके एग्जीक्यूट कर देंगे, फॉर्मेट हो जाएगा। लेकिन यदि वीवो का फ़ोन आता है तो फिर यहाँ पर आपको वीवो एफ एस टू लेना पड़ेगा और यहाँ पर आपके मॉडल जो हैं वो वीवो को सिलेक्ट करने पड़ेंगे। वीवो पे चले जाएंगे, वीवो के बाद जो भी मॉडल आते हैं आप उस मॉडल को एक एक करके ले लेंगे। जिस मॉडल को सिलेक्ट कर लेंगे, सिलेक्ट करने के बाद उसे एग्जीक्यूट कर देंगे, आपका मोबाइल फ़ोन क्या हो जाएगा, फॉर्मेट हो जाएगा। अब अगर यदि हमारे पास कोई मोबाइल फ़ोन आता है, उस मोबाइल फ़ोन में एम आई अकाउंट लग जाता है, क्या लग जाता है दोस्तों, एम आई अकाउंट लग जाता है। तो एम आई अकाउंट लग जाता है तो आप शाओमी स्पेशल में जाएंगे। शाओमी स्पेशल में अगर आप देखेंगे तो रीसेट एम आई अकाउंट का मेथड आता है, रीसेट एम आई अकाउंट न्यू का मेथड आता है। <coughs> तो यहाँ पर आप reset M I account new method पे क्लिक करेंगे और आपके मोबाइल फ़ोन में ऑपरेशन जैसा रन होगा, फ़ोन कनेक्ट होगा और आपका मोबाइल फ़ोन क्या हो जाएगा, एम आई अकाउंट क्या हो जाएगा, रीसेट हो जाएगा, एम आई अकाउंट टूट जाएगा।
तो इस तरीके से माध्यम से आपके पास जो भी मोबाइल फ़ोन आते हैं या जो भी कंपनी के मोबाइल फ़ोन आते हैं तो सारे कंपनी के मोबाइल फ़ोन को आप क्या कर सकते हैं, लॉक को तोड़ सकते हैं इस डोंगल के माध्यम से। इस डोंगल के माध्यम से आप मोबाइल फ़ोन में आप अनलॉकिंग कर सकते हैं, आप मोबाइल फ़ोन में पैटर्न को रीड कर सकते हैं, पैटर्न लॉक को तोड़ सकते हैं, फ़ोन को फॉर्मेट कर सकते हैं, एफआरपी को हटा सकते हैं, फ़ोन को रीसेट कर सकते हैं, या इसमें हैंग, लोगो रीस्टार्ट, डेड, ऐसी बहुत सारी समस्याएं आती हैं। तो सारी समस्याओं को आप इस डोंगल के माध्यम से कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों सिर्फ क्वालकॉम सीपीयू, क्वालकॉम सीपीयू चाहे ओप्पो में लगा है, वीवो में लगा है, रियलमी में लगा है, कोई भी मोबाइल फ़ोन है। सबसे बेसिक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, कोई भी मोबाइल फ़ोन आता है आपके पास सॉफ्टवेयर ठीक होने के लिए, तो सबसे पहला काम क्या करना है, गूगल पे जाना है। कहाँ पर जाना है दोस्तों? गूगल पे जाना है। गूगल पे जाने के बाद आप गूगल से पूछ लेना है। जैसे मान लिया आपके पास मोबाइल फ़ोन आया, मोबाइल फ़ोन आ गया, एम आई का आ गया, नोट एट मोबाइल फ़ोन आ गया, तो आपको गूगल पे जाना है। गूगल पे जाने के बाद गूगल पे आपको क्या करना है, सर्च करना है। क्या सर्च करना है? एम आई नोट एट और आगे लिख देना जी एस एम अरीना। आपको गूगल पे सर्च करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे एम आई नोट एट और आगे लिख देंगे जी एस एम अरीना। जैसे दोस्तों आप जी एस एम अरीना लिख करके सर्च करेंगे तो एक साइट खुल के आ जाएगी। ये जी एस एम अरीना एक हमारी वेबसाइट होती है जो मोबाइल फ़ोन के सारा इन्फॉर्मेशन देने का काम करती है, कि ये बताने का काम करती है कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ लगा हुआ है। अगर आप इसको ओपन करेंगे, ऊपर जाकर देखेंगे तो देखिए इसके अंदर प्लेटफॉर्म चिपसेट, यहाँ क्या लिख करके आता है। अगर आप चिपसेट में जाएंगे तो चिपसेट में देखेंगे यहाँ पर लिख करके आता है क्वालकॉम। क्या लिख करके आता है? क्वालकॉम। क्वालकॉम ये लिख करके आ रहा है, तो जिससे हमको पता चल रहा है कि हमारे इस मोबाइल फ़ोन में कौन सा सीपीयू लगा हुआ है, क्वालकॉम सीपीयू लगा हुआ है, जिसके माध्यम से हम जो भी क्वालकॉम सीपीयू को मोबाइल फ़ोन आएंगे तो सारे क्वालकॉम सीपीयू को मोबाइल फ़ोन को आप इसके माध्यम से आसानी से ईजिली आप क्या कर सकते हैं, अनलॉकिंग कर सकते हैं, मोबाइल फ़ोन में सारे फ़ोन को कनेक्ट करके कर सकते हैं। तो ये क्वालकॉम सीपीयू दिया हुआ है, इसे हम बोलते हैं क्वालकॉम चिपसेट। ये तो ये सब चीज़ों के बारे में दिया हुआ है। चलिए, तो आपको सीपीयू पता चल गया। जब सीपीयू पता चल जाएगा तभी आप मोबाइल फ़ोन को क्या कर पाएंगे, कनेक्ट कर पाएंगे। अब हम लोग बात करते हैं, आगे चलते हैं। ये तो हमने सीपीयू के बारे में जैसे हमने जानकारी ले लिया है। अब हम लोग अपने फिर किसी फायर डोंगल पे चलते हैं। तो जो भी मोबाइल फ़ोन आता है उस मॉडल को हम लोग यहाँ से सेलेक्ट करते हैं। सेलेक्ट करने के बाद उस मोबाइल फ़ोन को अनलॉकिंग कर सकते हैं, फ्लैशिंग कर सकते हैं, सारे काम कर सकते हैं। तो ये जो डोंगल आता है, इस डोंगल के माध्यम से ए से लेकर जेड तक जो भी सारे काम आते हैं या जो भी सारे वर्किंग होती हैं, जो भी सारी चीज़ें होती हैं, सारी चीज़ों को आप आसानी के माध्यम से क्या कर सकते हैं, अनलॉकिंग फ्लैशिंग कर सकते हैं। तो आज हमने दोस्तों आपको क्वालिकॉम के बारे में बताया कि क्यूसी फायर का किस तरीके से हम लोग यूज करेंगे, कैसे उसको यूएमटी सपोर्ट में जाके डाउनलोड करेंगे, कैसे उसको इंस्टॉल करेंगे और उसके फुल सॉफ्टवेयर को कैसे यूज करेंगे। अगर दोस्तों जितने भी सारे जो नए लोग हैं ना, जो नए लोग यूजर हैं, जो मोबाइल फ़ोन सॉफ्टवेयर रिपेयरिंग में बहुत अच्छा काम करना चाहते हैं, तो मैं आप लोगों के लिए एक एक करके सारे पार्ट बाय पार्ट आपको वीडियो दे रहा हूँ ताकि आपको सब चीज़ें अच्छे से समझ में आए और ये देख सके कि मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर रिपेयरिंग सीखना कितना आसान है। वैसे लोगों ने मार्केट में सॉफ्टवेयर के नाम पे अगर देखा जाए तो बहुत बड़ा हुआ बना रखा है। हुआ कैसे बना रखा है, अगर देखा जाए तो 100 लोग मार्केट में मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग करने वाले होंगे तो 100 में से 10, 12 या 15 लोग ही ऐसे होते हैं जो पूरा कंप्लीट काम करते हैं। उसमें से 50-60% ऐसे लोग होते हैं जो मोबाइल फ़ोन ले लेके झोला भर भर के दूसरे दुकान में घूमते रहते हैं। वो कभी मोबाइल फ़ोन में लॉक तोड़ ही नहीं सकते, फॉर्मेट कर ही नहीं सकते, एफ आर पी हटा ही नहीं सकते। मेरा एक दोस्तों आप लोगों से मानना है, अगर आपके मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग की शॉप है, अगर आप मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का काम कर रहे हैं तो आप हमेशा अपने लाइफ में ऐसा काम करें कि पूरा कंप्लीट काम करें, आधा अधूरा काम ना करें। अगर आपके पास कोई मोबाइल फ़ोन में ग्लास चेंज कराने के लिए आता है तो वो भी आप कर सकें। अगर आप मोबाइल फ़ोन में कोई आईसी डलवाने के लिए आता है, पावर आईसी, सीपीयू आईसी ख़राब हो जाता है, एमएमसी ख़राब हो जाता है, तो आप उसको भी रिपेयर कर सकें। अगर आपके मोबाइल फ़ोन में कोई पैटर्न लॉक लग जाता है, एफआरपी लॉक लग जाता है, कोई भी ऐसा लॉक लग जाता है तो आप उसको भी बहुत आसानी से कर सकें। तो आप कुल मिलाकर के जो भी आपको ट्रेनिंग लेना है वो पूरा कंप्लीट ट्रेनिंग लेना है ताकि आप जीवन में अपना पूरा सब चीज़ों को लेकर के कंप्लीट अच्छी तरीके से सीख करके एक बेहतर फ्यूचर के साथ में अच्छी शुरुआत कर सकें और अच्छी तरीके से काम कर सकें ताकि आपको लाइफ में कोई प्रॉब्लम ना आए। इसीलिए दोस्तों मैं आपको सॉफ्टवेयर के वीडियो में आपको बना करके दे रहा हूँ ताकि आपको वीडियो में कैसा लग रहा है, क्या क्या सारी चीज़ें समझ में आ रही है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन लोगों ने मुझे मैसेज किया है कि सर देखिए मैं आपकी वीडियो को बहुत सारा रिकॉर्ड कर रहा हूँ, उनको कई कई बार वीडियो को देख रहा हूँ जिससे मुझे अच्छा लगता है, बहुत सारी चीज़ें समझ में आती हैं। एक लोगों ने मुझे फ़ोन भी किया कि सर मेरे पास कीपैड का सैमसंग का मोबाइल फ़ोन आया था और उस मोबाइल फ़ोन में लॉक लगा था, मैं आपकी वीडियो देख करके मोबाइल फ़ोन का मैंने लॉक खोला, मुझे ये भी नहीं पता था कि S P D C P U क्या होता है, एस पी डी अपग्रेडर क्या होता है, कैसे ड्राइवर डाउनलोड किया जाएगा, कैसे मोबाइल फ़ोन कनेक्ट होगा, क्या बूट की होती, जितना भी सारा थी उनको कुछ भी नहीं पता था। लेकिन <clears throat> उन्होंने पहली बार अपना मोबाइल फ़ोन का एक कीपैड का मोबाइल फ़ोन था, उस उन्होंने ट्राई किया कि चलो ठीक है भाई सर के वीडियो के माध्यम से इतना सब कुछ सीख लिया तो चलो भाई थोड़ा बहुत एक्सपेरिमेंट भी कर लेते हैं। जब उन्होंने एक्सपेरिमेंट के तौर पर उनको मिला क्या कि चलो बड़े फ़ोन को काहे ख़राब करेंगे, छोटे फ़ोन भी ट्राई कर लेते हैं, तो उन्होंने एक छोटा सैमसंग का बी तीन सौ दस मोबाइल फ़ोन उठाया। उस मोबाइल फ़ोन पर उन्होंने प्रैक्टिकल किया कि सॉफ्टवेयर डाउनलोड किया, फाइल डाउनलोड किया, टूल डाउनलोड किया, उसके माध्यम से मोबाइल फ़ोन में अनलॉकिंग करी। अनलॉकिंग करी, उन्होंने मुझे फ़ोन किया कि सर मैं आपकी वीडियो के माध्यम से इतना कर पाया हूँ, बहुत सारी चीज़ें मुझे सीखने को मिली हैं और बहुत अच्छा लग रहा है। लेकिन थोड़ा सा ऐसा रहता है ना कि वीडियो में कभी-कभी कन्फ्यूजन लाइफ में ऐसा होता है कि कभी-कभी या तो पूरा वीडियो नहीं मिल पाता, या तो पूरा वीडियो हम अच्छी तरीके से देख नहीं पाते, या तो जो भी सारा कॉन्सेप्ट है जिस दिमाग के अंदर डाउट्स है वो डाउट्स हम वीडियो के माध्यम से, भाई वीडियो तो हम इस वीडियो को दस बार देख सकते हो, लेकिन जो आपके दिमाग के अंदर दुविधा है, जो परेशानी है, वो थोड़ी ना वीडियो से पूछ सकते हो, वो थोड़ी ना वीडियो बताएगा। तो वीडियो सिर्फ एक आपके ट्रेनिंग एक डेमो के लिए होता है कि आप डेमो से इतना सारी चीज़ों को सीख सकते हो तो जब आप इंडिविजुअली जब पर्सनली मेरे पास ट्रेनिंग के लिए आएंगे तो आप कितना अच्छा नहीं सीखेंगे, कितना अच्छी तरीके से उस सारे काम को आप नहीं कर सकते। तो इस बात के लिए मैं आपको कहना चाहता हूँ कि जब आप मेरे पास ट्रेनिंग के लिए आएंगे, जो भी सारे स्टूडेंट हैं जो कंप्लीट ट्रेनिंग के लिए आना चाहते हैं या ट्रेनिंग के लिए आएंगे, तो इस बात को ध्यान रख लें कि पहले आने से पहले एक बार फ़ोन ज़रूर कर लें। दूसरी बात है, आपको जिस टाइम में आना है वो अपने बैच को सिलेक्ट कर लें। और ये जो ट्रेनिंग का जो प्रोग्राम होता है वो सर जी पूरा 45 दिन का प्रोग्राम होता है। 45 दिन आपको भैया यहाँ पर आकर समय देना पड़ेगा और फुल डे ट्रेनिंग लेना पड़ेगा। सुबह 8 बजे से लेकर के शाम को 6 बजे तक क्लास करना पड़ेगा और ए से लेकर जेड तक जितने भी सारे मोबाइल फ़ोन हैं, सारे मोबाइल फ़ोन को रिपेयर करने का तरीका आपको सीखना पड़ेगा। हार्डवेयर है, सॉफ्टवेयर है, बेसिक लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक की कंप्लीट ट्रेनिंग दी जाती है। और ये ट्रेनिंग लेने के बाद आप अपना खुद का बिजनेस अच्छे से चला सकते हैं, मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग की शॉप अच्छे से चला सकते हैं। जो नए लोग ऐसे हैं जो इस लाइन में बिल्कुल जीरो हैं, जिन लोगों ने सोचा ही नहीं किया मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का काम सीख कर कुछ काम भी करेंगे, तो वो लोग भी अपना अच्छे तरीके से सीख करके दोस्तों अपना काम कर सकते हैं, ताकि आपको कभी भी जीवन में भविष्य में कभी भी परेशानी, कोई भी दिक्कत ना आए। आप इस काम को आसानी से सीख सकते हैं। सीखने में कोई ज़्यादा समय नहीं लगता, मात्र 45 दिन का समय लगता है। और पूरा प्रैक्टिकली माध्यम से हम लोग जो सर ट्रेनिंग देते हैं आपको, पूरा प्रैक्टिकली माध्यम से ट्रेनिंग देते हैं। मुझे इस लाइन में सिखाते सिखाते सर जी 15-17 साल हो गए। आज हर एक बच्चे आते हैं, अच्छे तरीके से सीख करके जाते हैं। और मैं पहली बात तो इस लाइन का मैं खुद प्रोफेशनल ट्रेनर हूँ, मैं खुद आपको सिखाता हूँ। कोई ऐसा नहीं बिजनेसमैन की तरह नहीं कि आप कॉल उठाएंगे तो फ़ोन कोई और बात करेगा, इंक्वायरी को और देगा, कोई आपसे मैडम बात करेगी, सीखने के लिए टाइम लेंगे, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं, या फीस भी बहुत हाई लेवल हो, ऐसा कहीं कुछ नहीं। मात्र सर जी इसको सीखने में जो ट्यूशन फीस का जो खर्चा आता है ये 15 से बीस हज़ार रुपये के अप्रॉक्स में खर्चा आता है, सीखने का टोटल जो खर्चा आता है। उसके बाद खाने पीने की बात रहे, कानपुर का खाना पीना कोई ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं होता। अगर आप चाहें तो यहाँ पर 45 दिन रह करके खा पी करके सीखेंगे तो 4 से पाँच हज़ार रुपये का टोटल मोटा मोटे खर्चा लगता है। और सीखने के दौरान जो भी सारा टूल्स है, जो भी स्टडी मटेरियल है, मोबाइल फ़ोन है, रिपेयरिंग के लिए माइक्रोस्कोप है, ओसीए मशीन है, हॉट गन मशीन है, आयरन है, टूल्स है, जो भी सारा सामान है वो सारा सामान आपको यहीं से मिलता है, ट्रेनिंग सेंटर की तरफ से प्रोवाइड कराया जाता है, ताकि आप लोग सीख करके एक अच्छे फ्यूचर को क्रिएट कर सकें और अपने आप को स्टैंड कर पाएँ। एक बात की मेरी तरफ से आपके लिए हमेशा श्योरिटी रहती है कि जब आप मेरे पास आएंगे 45 दिन के लिए तो सर जी ये बात का श्योर है कि आप 100% तरीके से सीख करके ही जाएंगे। अगर आप इस लाइन में बिल्कुल जीरो लेवल हैं, बिल्कुल फ्रेशर हैं, या आपको बहुत सारा काम कर रहे हैं उसके बावजूद भी आपसे मोबाइल फ़ोन नहीं ठीक होते, या आप सॉफ्टवेयर का काम नहीं कर पाते, या हार्डवेयर का काम नहीं कर पाते। एक बात मैं आपको और कहना चाहूँगा, मार्केट में बहुत ऐसे कम ट्रेनर होंगे जो हार्डवेयर सॉफ्टवेयर दोनों काम कभी ज़िंदगी में पूरा सिखाते हैं। वो लोग कभी पूरा सिखाते नहीं है। हार्डवेयर को कोई और आदमी सिखाता है, सॉफ्टवेयर को कोई और आदमी सिखाता है। उसके बाद जब काम करने की बारी आती है तो वो मोबाइल फ़ोन हार्डवेयर वाला सॉफ्टवेयर नहीं जानता, सॉफ्टवेयर वाला हार्डवेयर नहीं जानता।
अगर आप देखेंगे सॉफ्टवेयर तो बहुत अच्छा काम करेगा, मोबाइल फ़ोन में लॉक खोल लेगा, लेकिन वो आईसी को उतार कर नहीं लगा सकता। तो ऐसे भी लोग हैं। तो सर इस बात को ज़रूर ध्यान रखें, हम आपको पूरा ए से लेकर जेड तक पूरा कंप्लीट ट्रेनिंग दे करके भेजते हैं, ताकि आपको सीखने के बाद कभी भी आपको भविष्य में कोई प्रॉब्लम ना आए और आप अच्छी तरीके से कंप्लीट काम को सीख सकते हैं और बेहतर तरीके से काम कर सकें। इस रिपेयरिंग के लाइन में अगर ट्रेनिंग का देखा जाए तो मात्र 45 दिन सीखने के बाद, आप महीने 15 दिन कहीं प्रैक्टिस करने के बाद आप अपने एक सफलतापूर्वक अपना बिजनेस खोल सकते हैं। इस बिजनेस को करने के लिए कोई बहुत ज़्यादा पैसे की ज़रूरत नहीं होती। पचास हज़ार या एक लाख तक में मोबाइल फ़ोन का ए से लेकर जेड तक चालीस से पचास हज़ार रुपये मोबाइल फ़ोन का सारा सामान आ जाता है और सारा सामान लेने के बाद आप अच्छी तरीके से काम कर सकते हैं। तो आज दोस्तों मैंने आपको वीडियो में बताया है कि किस तरीके से हम लोग यूएमटी सपोर्ट को ओपन करेंगे, कैसे यूएमटी सपोर्ट को यूज़ करेंगे। आज मेरे पास एक फ़ोन आया था जो उड़ीसा के रहने वाले थे, भुवनेश्वर के रहने वाले थे। उन्होंने मुझे फ़ोन किया, वो कह रहे कि सर मैं एक मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग की दुकान में जाता था सीखने के लिए। जाता था क्या कि मतलब उन्होंने कह दिया कि आओ भाई हमारी दुकान में आ जाओ, मोबाइल फ़ोन का काम सीख लो। मेरा भी मन था, उन्होंने कुछ कह भी दिया तो मैं उनके यहाँ जाने लगा। वो लोग सर सिखाने के नाम पे क्या हुआ, हमको छः महीने ले गया, बोलते स्क्रू टाइट करो, ये टाइट करो, वो खोलो, ये सामान ले आओ, वो सामान ले आओ। ऐसा करते करते कम से कम उनको छः महीना हो गया। छः महीने होने के बाद फिर मेरे को लगा कि हम नहीं सीख सकते, लेकिन फिर इतना तो खैर मैं सीख गया वहाँ पर कि मोबाइल फ़ोन में जैक बदल सकते हैं, माइक बदल सकते हैं, काम्बो बदल सकते हैं, फ़ोन को खोल सकते हैं, स्पीकर रिंगर माइक बदल सकते हैं। लेकिन सर मोबाइल फ़ोन जो अंदर से संतुष्टि वाली बात नहीं आई कि चार्जिंग पिन बदल दिया उसके बाद भी मोबाइल फ़ोन ही ठीक हो रहा है, या मोबाइल फ़ोन के अंदर शॉर्टिंग है फिर भी मोबाइल फ़ोन ठीक हो नहीं जा रहा। वो बंदे हमको बताते ही नहीं थे। हमसे सिखाने के नाम पे कभी 500 ले लेते थे, कभी हज़ार ले लेते थे, कभी 2000 ले लेते थे। कहते तुमको पूरा काम सिखा देंगे, पूरा काम सिखा देंगे। लेकिन छः महीने हो गया, छः महीने उन्होंने रियलिटी बोला कि हम सर कुछ नहीं सीख पाए। तो उन्होंने आज मेरे को कॉल किया, कॉल करने के बाद सारी बातें बताई और ये भी बोला कि सर मैं आपके पास एक तारीख या एक तारीख से पहले ही आना चाहता हूँ और आकर के पूरा कंप्लीट काम सीखना चाहता हूँ। हमने उनको विश्वास भी दिलाया कि नहीं सर आप आके अच्छे तरीके से सीख करके जा सकते हैं, इस बात का मेरा आपको वादा है कि आप पूरा कंप्लीट सीख करके जाएंगे। तो आप लोग भी ऐसे ही हैं, अगर ऐसी कोई परेशानी है जीवन में, ऐसी बहुत सारी दिक्कतें हैं, अगर आप रिपेयरिंग सीखना चाहते हैं, ट्रेनिंग के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं, तो नीचे स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर आप संपर्क करें और हमसे आप समझें कि किस तरीके से ट्रेनिंग लिया जाएगा, कैसे सीखा जाएगा, क्या तरीका है, क्या कॉन्सेप्ट है। सुबह आठ बजे से लेकर शाम को छः बजे तक क्लास चलती है। कभी भी दिन में वीडियो कॉल करके आप देखें कि कैसे बच्चे सीख रहे हैं, किस तरीके से रिपेयरिंग हो रही है, कैसे सिखाया जाता है, हम आपको सिखा भी रहे हैं कि नहीं सिखा रहे हैं, क्लास चल रही है कि नहीं चल रही, ऐसी चीज़ों को ज़रूर डायग्नोस करें ताकि आप सब चीज़ों को समझ में आए। तो वीडियो में बने रहने के लिए thank you दोस्तों। वीडियो में क्या-क्या सारी चीज़ें समझ में आई और कोई चीज़ क्वेरी है, कोई चीज़ है तो आप हमसे पूछ सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम आपको इतना मेहनत करने के बाद हम आपको वीडियो बनाते हैं, वीडियो देते हैं, तो आप उसको लाइक शेयर ज़रूर करें ताकि हमको आपकी तरफ से एक फीडबैक पॉजिटिव रिप्लाई आना चाहिए कि भाई देखो सर ने अगर वीडियो देखा ना तो वीडियो देखने के बाद ऐसा नहीं किया कि सीधे स्किप मार दिया, ख़त्म कर दिया।
आपका अगर पॉजिटिव रिप्लाई आता है तो हमारी भी हौसला अफजाई होती है। हौसला अफजाई के बाद हमको भी लगता है कि चलिए ठीक है सर की तरफ से रिप्लाई आया। वीडियो को शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, आप भी हमको सपोर्ट करें, हम भी आपको अच्छे से सपोर्ट करेंगे। वीडियो में रहने के लिए thank you दोस्तों।